नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से मेरे YouTube channel history hub में। आज हम आधुनिक भारत में सुधार आंदोलनों के बारे में पढ़ेंगे। इस विषय के ऊपर मेरे इससे पहले भी दो लेक्चर हो चुके हैं, आप उसको भी देख सकते हैं और उसमें भी हमने सामाजिक सुधार की बात की थी। ये जो सुधार आंदोलन हुए हैं ये दो तरह के थे, एक तो धार्मिक सुधार आंदोलन थे और कुछ सामाजिक सुधार आंदोलन थे। आज भी हम सामाजिक सुधार आंदोलनों के ऊपर चर्चा करेंगे और उनसे जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं जिनके व्यक्तित्व को देखेंगे, जिनके जीवन के बारे में जानेंगे और जहाँ से प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। और ये जो विषय है ये कुछ ऐसा विषय है जहाँ पे आपको किसी भी एग्ज़ाम में आप तैयारी कर रहे हो, चाहे आप सीडीएस की तैयारी कर रहे हो, चाहे आप एसएससी, एसएससी की तैयारी कर रहे हो, रेलवेज़ की कर रहे हो, नेट जेआरएफ की कर रहे हो, यूपीएससी की कर रहे हो, यहाँ से प्रश्न आते ही आते हैं। और ये विषय भी कुछ ऐसा है कि ये बहुत ज़्यादा डिटेल में कहीं पढ़ाया भी नहीं जाता। तो हम शुरू करते हैं अपना आज का लेक्चर। सबसे पहले देखते हैं प्रार्थना समाज। और प्रार्थना समाज की स्थापना 1867 में बम्बई में होती है और इसके संस्थापक हैं आत्माराम पांडुरंग। अब ये जो संस्थापक हैं जिनकी जिनकी मैं बात करूंगा, जितनी भी संस्थाएं हैं जिनके संस्थापकों की मैं बात करूंगा, उनको आप नोट डाउन कर सकते हैं एक नोट, अपना नोट कॉपी में, नोटबुक पे, क्योंकि यहाँ से प्रश्न बनते हैं। बहुत सारे सोसाइटीज़ की मैं बात करूंगा, उनके संस्थापक, उनकी मैं चर्चा करूंगा और ये एग्जाम में पूछे जाते हैं, यहाँ से प्रश्न आ जाते हैं। इनमें ये जो प्रार्थना समाज की जो स्थापना हुई है ये आत्माराम, आत्माराम पांडुरंग ने की है, लेकिन इसके साथ और भी बहुत सारे व्यक्ति इससे जुड़े हुए थे जो जिनका बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान रहा है, जैसे कि महादेव गोविंद रानाडे, आर जी भंडारकर और चंदावरकर। ये बहुत ही प्रमुख इन्होंने सहभागिता निभाई है प्रार्थना समाज के स्थापना में। अब ये जो प्रार्थना समाज था इसमें धार्मिक सुधारों की अपेक्षा सामाजिक सुधारों पर अधिक बल दिया गया है। और प्रार्थना समाज के कुल चार मुख्य उद्देश्य थे। जो पहला था वो ये था कि जाति व्यवस्था की अस्वीकृति करना, यानी कि जो जाति व्यवस्था बनी हुई थी उसको इन्होंने स्वीकार नहीं करना था, उसका इनको विरोध करना था। स्त्री शिक्षा को प्रोत्साहन देना था इनका काम, विधवा पुनर्विवाह को प्रोत्साहन देना और विवाह के लिए लड़के और लड़की की आयु में वृद्धि करना, ये इनके चार प्रमुख उद्देश्य थे। और जहाँ तक बात है विधवा पुनर्विवाह को प्रोत्साहन देना, तो ये प्रोत्साहन देने की बात कर रहे हैं, यानी कि जो विधवा पुनर्विवाह अधिनियम है वो इससे पहले ही बन चुका था और हमने अपने पिछले लेक्चर में बात की थी 1856 में। 1856 में ईश्वरचंद विद्यासागर की कोशिशों की वजह से ब्रिटिश सरकार ने एक अधिनियम बनाया था जिसको विधवा पुनर्विवाह अधिनियम बोलते हैं। और ये जो प्रार्थना समाज की स्थापना हुई है ये हुई है 1867 में, यानी कि उसके 9 वर्ष बाद। तो इनको अभी भी प्रोत्साहन देना पड़ रहा है जबकि अधिनियम बन गया है। इससे हमको ये समझ में आता है कि जो समाज था उसने अभी भी विधवा पुनर्विवाह को एक्सेप्ट नहीं किया था, उसको अभी भी सामाजिक स्वीकृति नहीं मिली थी, जिसकी वजह से इनको प्रोत्साहन देने का कार्य करना पड़ा।
इसके बाद आता है यंग बंगाल आंदोलन, जो कि 19वीं शताब्दी की शुरुआत में बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ, बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हुआ और इस समय बंगाल के जो बुद्धिजीवी थे उनमें एक उग्रवादी प्रवृत्ति का जन्म हुआ था। हिंदू कॉलेज में एक प्राध्यापक थे जिनका नाम था हेनरी विवियन डोरोजियो। ये हेनरी विवियन डोरोजियो भारतीय नहीं थे, ये आंग्ल भारतीय थे और इन्होंने हिंदू कॉलेज में 1826 से लेके 1826 से लेके 1831 के बीच में प्राध्यापक के रूप में काम किया है और ये फ्रांस की क्रांति से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे। जैसा कि आपको पता है कि 18वीं सदी में फ्रेंच रिवॉल्यूशन आया था, जिसमें हमने बहुत सारे वर्ड सीखे हैं, डेमोक्रेसी, फ्रेटर्निटी, इक्वलिटी, ये सब इनसे बहुत प्रभावित थे। और ये जो समय आप देख रहे हैं 1826 से 1831, ये वही समय है जिस समय राजा राममोहन राय रॉय भी बंगाल में बहुत ज़्यादा सक्रिय थे। तो इसके ऊपर भी हम चर्चा कर चुके हैं पिछले लेक्चर में। राजा राममोहन रॉय की पूरी जीवनी के बारे में मैंने आपको बताया और उनके साथ जुड़े हुए जितने भी सामाजिक सुधार हैं वो भी आपको मैंने बताए थे, तो आप उसको देख सकते हैं। और क्योंकि राजा राममोहन रॉय बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है जब हम बात करते हैं आधुनिक भारत में सुधार आंदोलनों के लिए, क्योंकि वहीं से हमको आधुनिक भारत में सुधार आंदोलन का जन्म होता दिखता है और उनको जन्मदाता भी कहा है। मैंने इसके ऊपर भी चर्चा की थी किसने कहा है, खैर वो अलग विषय है। आज के विषय पे हम आते हैं तो ये जो हेनरी विवियन डोरोजियो हैं ये आंग्ल भारतीय थे और इन्होंने एकेडमिक एसोसिएशन और society for the exhibition of general knowledge जैसे संगठनों की स्थापना की है। तो यहाँ से प्रश्न आता है, एकेडमिक एसोसिएशन और society of society for the exhibition of general knowledge, इन दोनों की संस्थापना किसने की है? Henry Vivian Derozio. कट्टर हिंदुओं से इनका मतभेद हो जाता है, जिसके कारण जो डोरोजियो हैं इनको हिंदू कॉलेज से निकाल दिया जाता है। और इसके बाद ये ईस्ट इंडिया नाम का एक समाचार पत्र शुरू करते हैं, इसका संपादन करते हैं। अच्छा, आज के लेक्चर में हम बहुत सारे समाचार पत्रों की भी बात करेंगे और ये समाचार पत्र भी पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, आजकल बहुत ज़्यादा आने लग गए हैं। हालांकि यूपीएससी में इतने ज़्यादा नहीं पूछते, लेकिन सीडीएस, एनडीए और नेट के एग्जाम में ये समाचार पत्र बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। इनके समर्थकों ने पुरानी प्रथाओं और सामाजिक और धार्मिक अनुष्ठानों की घोर निंदा की और स्त्री शिक्षा की इन्होंने वकालत करी। 1831 में डोरोजियो साहब की डेथ हो जाती है, इनकी मृत्यु हो जाती है बहुत ही कम आयु में, और इनकी मृत्यु के बाद आंदोलन जो है ये पूरी तरह बिखर जाता है। किंतु इसके बावजूद इसने राजा राममोहन रॉय के विचारों को आगे बढ़ाया और सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने इस आंदोलन को बंगाल में आधुनिक सभ्यता का जनक कहा है। तो किसने कहा है? सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने कहा है यंग बंगाल आंदोलन को आधुनिक बंग, आधुनिक सभ्यता का जनक।
इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य जो था वो क्या था? प्रेस की स्वतंत्रता पहला, दूसरा जमींदारों द्वारा किए जा रहे अत्याचारों से रैयत की संरक्षा, तीसरा सरकारी नौकरियों में ऊंचे वेतनमान के अंतर्गत भारतीय लोगों को नौकरी दिलवाना। ये इसके तीन मुख्य उद्देश्य थे यंग बंगाल आंदोलन के। अब हम आते हैं परमहंस मंडली, जो कि फिर से महाराष्ट्र की बात करूंगा मैं। इसकी स्थापना महाराष्ट्र में अठारह सौ उनचास में हुई है। दादोबा पांडुरंग, मेहताजी दुर्गाराम और उनके साथ उनके बहुत सारे सहयोगी मित्र थे जिन्होंने मिलकर इस परमहंस मंडली की स्थापना की। और इस परमहंस मंडली का भी जो उद्देश्य था वो धार्मिक सुधार नहीं था, बल्कि सामाजिक सुधार था, जो समाज में फैली हुई जाति व्यवस्था के विरुद्ध जो कुरीतियां हैं उनके विरुद्ध इनको अपनी लड़ाई लड़नी थी। तो इसके जो सदस्य थे वो केवल एक ईश्वर में विश्वास करते थे और जाति प्रथा की बुराइयों को ख़त्म करना चाहते थे। अब इन्होंने एक बहुत अच्छा तरीका निकाला इस जाति प्रथा को ख़त्म करने के लिए, और इन्होंने थ्योरेटिकल तरीके नहीं ढूंढे, इन्होंने प्रैक्टिकल तरीके ढूंढे। और इन मंडलियों की जो दाव, इसमें इन्होंने क्या किया, दावतों का आयोजन किया करते थे और वो जो दावतें थी उसमें जो भोजन है वो तथाकथित निम्न जाति के लोग बनाया करते थे और इस भोजन को इस मंडली के सभी सदस्य ग्रहण करते थे, चाहे वो किसी भी जाति के हों। तो ये प्रैक्टिकली दिखाते थे कि देखो अब जाति व्यवस्था की हमको जो वॉल्स हैं, जो दीवारें हैं, वो तोड़नी है और वो इसी तरह से संभव है जब हम जो निम्न जाति के लोग हैं उनके साथ बैठ के उन्हीं के द्वारा बनाया गया भोजन उन्हीं के साथ बैठ के हम उसको खाएं। तो इन्होंने ये बहुत ही अच्छा तरीका निकाला है। परमहंस मंडली के साथ जुड़ा हुआ है। कई बार ये प्रश्न यहाँ से इस तरह से बन जाता है, कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। सत्यशोधक समाज, सत्यशोधक समाज की स्थापना जो है ज्योतिबा फूले ने की थी और ये ज्योतिबा फूले जो हैं ये माली जाति में पैदा हुए थे। सत्यशोधक समाज, अब नाम से समझ में आ रहा है सत्य की खोज करना, सत्य शोधक, सत्य की खोज करना। तो एक छोटा सा एक इवेंट हुआ था इनकी ज़िंदगी में जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए और उन्होंने इस सत्यशोधक समाज की स्थापना की। मैं छोटी सी एक घटना इनकी जीवन की जो आपको बता देता हूँ। ये एक बार एक शादी में गए थे और उस शादी से इनको मंडप से ही धक्के मार के इनको बाहर निकाल दिया गया। और जब ये घर आते हैं और अपने पिताजी से पूछते हैं कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, तो इनके पिताजी कहते हैं कि क्योंकि हम निम्न जाति के हैं और वो जो शादी थी वो किसी ब्राह्मण के घर की थी और ब्राह्मण जो है वो उच्च जाति के होते हैं, ऊंची जाति के होते हैं, इसकी वजह से हमको वहाँ से धक्के दे के बाहर निकाल दिया गया। तो ये अपने पिताजी से तर्क करते हैं कि हम निम्न जाति के कैसे हो सकते हैं जबकि हम शिक्षा में भी उनसे ऊपर हैं और हम साफ़ सुथरे कपड़े पहने थे, बल्कि हमारे कपड़े उनसे ज़्यादा साफ़ सुथरे थे और हमारे विचार भी उनसे उच्च हैं, तो हम निम्न जाति के कैसे हैं। तो इनके पिता ही कहते हैं कि ऐसा ही सदियों से चला आ रहा है और शायद धर्म ग्रंथों में भी ऐसा ही लिखा हुआ है। तो इनको ऐसा लगता है कि धर्म ग्रंथ में अगर ऐसा लिखा है तो ये ज़रूर असत्य होगा, तो इसीलिए सत्य की खोज करने के लिए ये सत्य शोधक समाज की स्थापना करते हैं। तो इस संगठन का जो मुख्य उद्देश्य था ये सामाजिक सेवा करना था और स्त्रियों एवं निम्न जाति के लोगों के बीच शिक्षा का प्रचार करना था। तो ये निम्न जाति के बीच शिक्षा का प्रचार करने का उद्देश्य ही ये था।
कि जो निम्न जाति के लोग हैं वो अपने धर्म ग्रंथ स्वयं पढ़ सकें और जिससे पुरोहितों की अनिवार्यता न रह जाए। किसी भी सांस्कृतिक या किसी भी ऐसे धार्मिक अनुष्ठानों को करने के लिए पुरोहितों की अनिवार्यता खम, को ख़त्म करना चाहते थे, उनके जो महत्व हैं उसको ख़त्म करना चाहते थे, इसलिए निम्न जाति और इसीलिए इन्होंने स्त्रियों स्त्रियों के भी शिक्षा के ऊपर जोर दिया। फूले जी ने मालगुजारी के विरुद्ध कार्य किया, जो कि टैक्सेशन है, भू राजस्व, उसके विरुद्ध भी इन्होंने कार्य किया और वो जाति प्रथा के पूर्ण उन्मूलन और सामाजिक और आर्थिक समानता के पक्षधर थे। इसीलिए इन्होंने ब्राह्मणों के प्रतीक चिन्ह माने जाने वाले श्री राम के विरुद्ध इन्होंने के विरोध में इन्होंने राजा बाली राजा बाली को अपने आंदोलन का प्रतीक चिन्ह बनाया। उन्होंने अपनी पत्नी सावित्री बाई फूले, जो कि एक और समाज सुधारक के रूप में उभरी थी और इनकी पत्नी थी सावित्री बाई फूले, इनकी सहायता से इन्होंने पूना में पहला बालिका स्कूल खोला और महाराष्ट्र में अनेकों स्थान पर विधवा पुनर्विवाह का कार्यक्रम प्रारंभ किया। अठारह सौ चौवन में विधवाओं के लिए इन्होंने एक आश्रय स्थल भी खोला। उनके सामाजिक सुधार के कार्यों के लिए इन्हें महात्मा की उपाधि दी गई है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण फैक्ट बन जाता है, यहाँ से प्रश्न बनेंगे, बालिका स्कूल और महात्मा की उपाधि। The servants of India society, इसकी स्थापना की है गोपाल कृष्ण गोखले ने, जो कि कांग्रेस के नेता थे, और इसमें इनकी महागोविंद रानाडे ने सहायता की है। 1905 में इस संस्था की स्थापना हुई है। इसका उद्देश्य राष्ट्रीय मिशनरियों को देश की सेवा के लिए प्रशिक्षित करना और लोगों को स्वार्थ रहित होकर धार्मिक भावना से कार्य करने के लिए तैयार करना था। 1911 में संगठन के विचारों को प्रस्तुत करने के लिए हितवाद का प्रकाशन शुरू किया गया। तो यहाँ से प्रश्न बन सकता है, हितवाद का प्रकाशन किससे जुड़ा हुआ है? हितवाद जो पत्र का ये है अपना समाचार पत्र है, इसका प्रकाशन जुड़ा हुआ है the servants of India society से। इस सोसाइटी ने राजनीतिक गतिविधियों और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस जैसे संगठनों से अलग रहने का निर्णय किया। और यहाँ पे इन्होंने ये निर्णय इसलिए लिया क्योंकि इनका जो पूरा का पूरा मुद्दा था वो सामाजिक सेवा का था और ये राजनीतिक गतिविधियों से दूर रहना चाहते थे, इसलिए क्योंकि जो राजनीतिक गतिविधियां हैं वो कहीं ना कहीं सामाजिक गतिविधियों को या सामाजिक सुधार को बहुत ज़्यादा औचित्य नहीं देती थी। और इस पे लेके बाल गंगाधर तिलक से भी बहुत लोगों के आगे चल के हम देखेंगे कैसे विवाद होते हैं और किस तरह से उनको अपना रास्ता बदलना पड़ता है जब उनको समाज सुधार को प्रेफरेंस देनी है तब। तो 1915 में गोपाल कृष्ण गोखले की मृत्यु के पश्चात श्रीनिवास शास्त्री ने इसकी अध्यक्षता संभाली। ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक फैक्ट है, श्रीनिवास शास्त्री ने अध्यक्षता संभाली है इस पूरी सोसाइटी की। इस सोसाइटी ने कई स्थानों पर आदिवासी बालिकाओं के लिए स्कूल खोले।
सोशल सर्विस लीग एक इसी तरह से जुड़ी मिलती जुलती एक संस्था है सर्वेंट्स ऑफ India सोसाइटी की तरह, और इसकी जो स्थापना है ये गोखले के ही समर्थक थे नारायण मल्हार जोशी। एन एम जोशी आपने सुना होगा, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है आधुनिक भारत में। जब हम पढ़ेंगे इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन पढ़ेंगे उसमें भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, और इन्होंने बम्बई में इसकी स्थापना की है। इस लीग ने कई स्कूलों, पुस्तकालयों, अध्ययन कक्षों और सरकारी समितियों की स्थापना की। इसके कार्यकर्ता न्यायालयों के एजेंट के रूप में कार्य करते थे, और जब भी गरीब लोग न्याय के लिए किसी न्यायालय में जाते थे और उनके पास फीस देने के लिए कुछ नहीं होता था, तो ये जो इसके कार्यकर्ता थे ये उनकी पैरवी किया करते थे गरीब लोगों की फ्री ऑफ कॉस्ट। तो स्वच्छता अभियान इनके मुद्दों पे था, चिकित्सा सहायता, युवा क्लबों की इन्होंने स्थापना की और झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोगों की सहायता करना भी इस लीग के कार्य था। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक लाइन है, इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। लीग से ही समझ में आ रहा है कहीं ना कहीं कानूनी व्यवस्था से जुड़ी है, सर्विस सोशल सर्विस लीग है। और यही एक ऐसी सोसाइटी, एक ऐसी संस्था थी जो कि इस तरह के कार्य करती थी कि इसके जो कार्यकर्ता थे वो गरीबों की फ्री में पैरवी किया करते थे। इसके संस्थापक जो है, जैसे मैंने बताया आपको, एन एम जोशी, नारायण मल्हार जोशी, इन्होंने ही 1920 में अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना की है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण आते हैं एन एम जोशी, क्योंकि ये दो संस्थाओं से जुड़ गए और ये दोनों संस्थाएं जो हैं एक दूसरे के साथ वैमनस्य मिला के चलती हैं, और इसलिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि ये अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन जो है ये भी कहीं ना कहीं मजदूरों की बात कर रही है, और सोशल सर्विस लीग जो है ये भी गरीबों की बात कर रही है, मजदूर वर्ग की बात कर रही है। अब हम आते हैं कुछ नामों के ऊपर जो कि महाराष्ट्र में बहुत सारे आधुनिक काल में बुद्धिजीवी हुए हैं, बहुत सारे समाज सुधारक हुए हैं, और उसमें से हम कुछ नामों की आज चर्चा करेंगे जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, और इनके जो समाज सुधार हैं उसका बहुत ज़्यादा असर पड़ता है आगे चल के महाराष्ट्र की जो राजनीति है, या हम कह लें जब महाराष्ट्र में जब बी आर अंबेडकर साहब का जब उदय होता है वो इन नामों से बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं, और आगे चल के जो उनका पूरा आंदोलन होता है, जैसे जिसको हम महार सत्याग्रह वगैरह बोलते हैं, वो भी इसके ऊपर बेस्ड होता है। तो सबसे पहले नाम आता है बाल शास्त्री जाम्बेकर का। इन्होंने पत्रकारिता के माध्यम से समाज सुधार करने का रास्ता निकालते हुए ब्राह्मणवादी रूढ़िवादिता का विरोध किया। तो इन्होंने पत्रकारिता का माध्यम चुना और पत्रकार होने के नाते इन्होंने 1832 में साप्ताहिक एक वीकली एक समाचार पत्र निकाला जिसका नाम था दर्पण, और ये बहुत महत्वपूर्ण है। दर्पण वीकली न्यूज़पेपर है, इसका प्रकाशन प्रारंभ हुआ और ये महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि ये मराठी भाषा में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र है भारत का, और इसीलिए इनको जो बाल शास्त्री जाम्बेकर हैं इनको मराठी जो समाचार है, मराठी समाचार पत्र है या हम कह लें कि मराठी प्रेस है, उसका इनको जनक कहा जाता है, इसके पिता के रूप में इनको जाना जाता है। और इस दर्पण का जो इन्होंने प्रकाशन किया, इसका प्रयोग विधवा पुनर्विवाह जैसे सामाजिक सुधारों के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए किया गया। इसके बाद इन्होंने 1840 में दिग्दर्शन नामक एक पत्र शुरू किया। दिग्दर्शन मतलब किसी को दिशा देना, इस तरह का एक पत्र इन्होंने शुरू किया जो वैज्ञानिक विषयों के साथ साथ इतिहास संबंधी विषयों पर लेख प्रकाशित किया करता था। इन्होंने बॉम्बे नेटिव जनरल लाइब्रेरी की नींव रखी। इसके बाद ये कुलाबा ऑब्जर्वेटरी के निदेशक के पद पर रहे और इसके अतिरिक्त ये एल्फिंस्टन कॉलेज जो कि मुंबई में है, इसके प्रथम हिंदी प्रवक्ता के रूप में कार्यरत रहे। तो इसलिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं संस्थाओं से, बहुत शिक्षा से भी जुड़े हुए हैं और पत्रकारिता से भी जुड़े हुए हैं। एशियाटिक सोसाइटी के त्रैमासिक जर्नल में शोध पत्र प्रकाशित करने वाले पहले भारतीय थे, तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण जाते हैं। यहाँ से प्रश्न बनेंगे क्योंकि पहले भारतीय थे जिन्होंने मराठी भाषा में कोई पत्रकार, कोई समाचार पत्र प्रकाशित किया जिसका नाम है दर्पण। तो दर्पण भी पूछा जा सकता है, मराठी भाषा के पहले पत्रकार भी बोले जा सकते हैं, या आपसे बोला जा सकता है कौन पहला ऐसा भारतीय था जिसने एशियाटिक सोसाइटी के त्रैमासिक जर्नल में शोध पत्र प्रकाशित किया या एल्फिंस्टन कॉलेज के प्रथम हिंदी प्रवक्ता के रूप में रहे। तो इसलिए नाम बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। हो सकता है आप लोगों ने नाम ना सुना हो, लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण है अगर हम बात करें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बाद गोपाल हरि देशमुख बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध रहे हैं और बहुत ही ज़्यादा इनका नाम सबने सुना होगा, लोकहितवादी के नाम से इनको जाना जाता है। ये ब्रिटिश शासन के अधीन एक न्यायाधीश थे और साथ ही साथ महाराष्ट्र के एक समाज सुधारक और तर्कवादी भी थे। समाज सुधार के मुद्दों पर इन्होंने प्रभाकर नाम की एक साप्ताहिक पत्रिका, पत्रिका में लोकहितवादी के नाम से लेख लिखने शुरू किए। तो इसीलिए इनका नाम लोकहितवादी ज़्यादा प्रसिद्ध हो गया क्योंकि इन्होंने इस पत्रिका में लेख लिखने शुरू किए और उसमें नाम अपना लोकहितवादी रखा। तो यहाँ से प्रश्न बन जाएगा, लोकहितवादी जो थे उन्होंने किस पत्रिका में अपना लेख लिखना शुरू किया, किस पत्रिका में प्रकाशित करना शुरू किया, तो प्रभाकर नाम है। इन्होंने घोषणा की कि यदि कोई धर्म समाज सुधार की अनुमति नहीं देता तो उस धर्म को परिवर्तित कर देना चाहिए। देशमुख ने बॉम्बे राज्य के तत्कालीन गवर्नर हेनरी ब्राउन के नेतृत्व में पुणे में एक सार्वजनिक पुस्तकालय की स्थापना की। उन्होंने अहमदाबाद में प्रार्थना समाज की एक शाखा की स्थापना की और विधवाओं के पुनर्विवाह को बढ़ावा देने के लिए देने वाले एक संस्थान की भी स्थापना की और गुजरात वर्निकुलर सोसाइटी को मजबूत किया। तो अब ये जो लोकहितवादी हैं गोपाल हरि देशमुख, ये न केवल महाराष्ट्र से जुड़े हैं, बम्बई से जुड़े हैं, बल्कि ये अहमदाबाद गुजरात से भी जुड़े हुए हैं और इसलिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण जाते हैं क्योंकि ये दो स्टेट के साथ जुड़े हुए हैं। और उन्होंने गुजराती और अंग्रेजी दोनों में एक साप्ताहिक शुरू किया जिसका नाम है हितेच्छु।
तो हितेच्छु शुरू किया है गोपाल हरि देशमुख ने, और ये किस भाषा में है ये पूछा जा सकता है आपसे, क्योंकि गोपाल हरि देशमुख आपको नाम सुनने से लगेगा मराठी, तो मराठी दिमाग में आ जाता है, लेकिन ये जो साप्ताहिक शुरू किया गया है ये गुजराती और अंग्रेजी भाषा में है। उन्होंने गुजराती बूढ़ी वर्धक सभा भी शुरू करी। गोपाल बाबा वलंगकर, इन्होंने छुआछूत और असमानता के विरुद्ध काम करना शुरू किया और दलितों के स्वाभिमान और अधिकारों की लड़ाई लड़ी। मराठा सेना में थे ये पहले गोपाल बाबा वलंगकर, और जब मराठा सेना से सेवानिवृत्त हो जाते हैं अठारह सौ अट्ठासी में, तो प्रथम मासिक पत्रिका इन्होंने प्रकाशित करी जिसका नाम है विटाल विध्वंसक। तो विटाल विध्वंसक किसकी है? गोपाल बाबा वलंगकर की। यहाँ से प्रश्न बन सकता है। और ये गोपाल बाबा वलंगकर जो हैं ये मराठा सेना से सेवानिवृत्त हो चुके हैं। अछूतों के सुधार के लिए इन्होंने 1890 में महाराष्ट्र के रत्नागिरी जिले में अनार्य दोष परिहारक मंडल की स्थापना की। तो अनार्य दोष परिहारक मंडल भी इनके साथ जुड़ा हुआ है गोपाल बाबा वलंगकर। तो यहाँ से इस तरह से दो क्वेश्चन बन सकते हैं गोपाल बाबा वलंगकर के ऊपर, और तीन भी बन सकते हैं। हो सकता है ये भी पूछ लें कि कौन से महाराष्ट्र के समाज सुधारक थे जो कि मराठा सेना से सेवानिवृत्त हुए थे। तो इस तरह से तीन चार क्वेश्चन इससे बन सकते हैं। किशन बंसोडे, अछूतों के अधिकारों और विकास के लिए इन्होंने कार्य किया। सन 1900 में प्रेस शुरू किया और अस्पृश्य लोगों के सुधार संबंधी कई अखबारों और पुस्तकों का प्रकाशन किया इन्होंने, जिसमें से एक था चोखा मेला। चोखा मेला की जीवनी भी इन्होंने प्रकाशित की। अब ये चोखा मेला जो है ये चौदहवीं सदी के फोर्टीन सेंचुरी के एक संत हैं, और ये जो फोर्टीन सेंचुरी के संत हैं ये एक निम्न जाति के थे, महार जाति जिसको बोला जाता है, और महार जाति के ही आपके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी होते हैं। तो ये जो संत हैं इन्होंने इनकी जो जीवनी है, इनकी जीवनी इन्होंने प्रकाशित करी है किशन बंसोडे ने। तो ये जो फोर्टीन सेंचुरी के संत हैं ये इसलिए ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं क्योंकि इनकी जो जीवनी है वो बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है आगे चल के लोगों को, निम्न जाति के लोगों को किस तरह से उनको समाज में जीना चाहिए। इसके अलावा इन्होंने मिल मजदूरों को शिक्षित और एजुकेट करने के लिए 1918 में मजदूर पत्रिका प्रकाशित की। तो मजदूर पत्रिका प्रकाशित की है, चोखा मेला की जीवनी लिखी है और 1900 में प्रेस खोला है। ये इनके तीन ऐसे कार्य हैं जहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। और चोखा मेला हमको याद रखना है, चोखा मेला किशन बंसोडे के साथ जुड़े हुए हैं। गोपाल गणेश आगरकर, ये आज के मेरे आखिरी समाज सुधारक नेता हैं जिनके मैं ऊपर चर्चा करूंगा। और गोपाल गणेश आगरकर के ऊपर बहुत ज़्यादा काम किया गया है, हाल फिलहाल में रिसर्च हुई है बहुत ज़्यादा। इन्होंने Agarkar new English school, Deccan education society और फर्ग्यूसन कॉलेज में सह संस्थापक थे। ये मानवीय तर्कों के समर्थक थे और अंधविश्वास पर इन्होंने प्रहार किया है।
लोकमान्य तिलक द्वारा शुरू किए गए अखबार केसरी के ये प्रथम संपादक भी थे। केसरी जिसके ऊपर हम ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं पहले भी अपने लेक्चर में, लोकमान्य तिलक का जो अखबार था केसरी, इसके ये प्रथम संपादक थे। लेकिन इनका जो बाल गंगाधर तिलक हैं उनसे एक मतभेद हो जाता है इस बात को लेके कि जो बाल गंगाधर तिलक हैं वो राजनीतिक मुद्दों पे ज़्यादा लिखना चाहते हैं, जबकि ये जो गोपाल गणेश आगरकर हैं ये ऐसा सोचते हैं कि जो सामाजिक सुधार है उसको हमेशा प्रेफरेंस देनी चाहिए राजनीतिक सुधारों के ऊपर, क्योंकि सामाजिक सुधार जब हो पाएंगे तभी राजनीतिक सुधार मुमकिन होगा। तो इसलिए यहाँ से इनका मतभेद हो जाता है लोकमान्य तिलक से, और ये केसरी का संपादन छोड़ के ये अपना खुद का एक पीरियोडिकल शुरू करते हैं जिसका नाम है सुधारक। सुधारक नामक ये स्वयं का पीरियोडिकल शुरू करते हैं जिसमें अस्पृश्यता और जाति व्यवस्था के विरोध में आवाज़ उठाई जाती है, यानी कि जो अनटचेबिलिटी है और जो कास्ट सिस्टम है उसके अगेंस्ट आवाज़ उठाना शुरू करते हैं। तो ये मेरा आज का लेक्चर था, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। यदि ये आपको अच्छा लगा हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और यदि आपके मन में कोई भी दुविधा, कोई भी प्रश्न हो तो मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है कमेंट सेक्शन में, आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं और अपने जितने भी डाउट्स हैं या जो भी आपकी कुछ भी ऐसी क्वेरीज हैं उसको वहाँ पे आप आके उसका निपटारा कर सकते हैं। तो मिलता हूँ आपसे अपने अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।